Hello friends, जैसे के आप सब लोग देख सकते हो, इन्होंने हमारे classes follow करके हमको Instagram पे उनकी practice share की है उसी तरीके से आप भी अपनी practice हमारे साथ share कर सकते हो Instagram की link हमारे description box में है चले आज की video start करते है Hello friends, कैसे हो आप सब लोग हम आज कोई figure work या कुछ सेखने वाली नहीं है मैं आपको आगे के flowers देने वाली थे लेकिन मैंने सूचा अगर आपको flowers में जो shadings होते है वो ही नहीं आये तो आप flowers किसे निकाल पाओगे इसलिए आज हम पूरा shading का class लेने वाले है अलग-अलग टैप की कुछ shading होते है shading के pattern शेडिंग से आपकी मेहंदी में अलग लुक आता है प्रोफेशनल टच मिलता है मेहंदी को इसलिए आपको shading आना बहुत ज्यादा important है तो आज हमारी class shading के उपर होगी तो सबसे पहले हम shading का एक सबसे पहला pattern देखेंगे जिसमें आपको एक simply line draw करनी है और उसके उपर इस तरीके से lines खीचने है single lines खीचने है light ज़्यादा मेहंदी प्रेस नहीं करें हूँ मैं थोड़ी से मेहंदी प्रेस करके single lines खीच रही हूँ अब जब मैं आप ये shade बनाओगे तो आपने जो पहली वाली straight line बनाई है वो पूरी border खराब हो जाएगी shade बनाने के बाद आपको उस border को फिर से dark करना है इस तरीके से क्योंकि वो shedding के बाद वो border खराब हो जाती है तो फिर से उसको dark करना बहुत important होता है ये हो गया shedding का एक pattern अभी इसी pattern में आपको उल्टे side से shedding के practice करनी है ताकि कोई भी shape उल्टा सीधा होता है तो आपको हर तरीके से हर एंगल से आपको वो shedding आनी बहुत important होती है इसलिए आपको सारे एंगल से practice करने है ताकि आपको कोई भी एंगल में shedding करते हो ये problem ना हो अभी मेरे हाथ की तरफ ठीक से देखिए कि मैं किस तरीके से shedding बना रही हूँ यह एक pattern है यह दूसरा pattern है पहले हमने क्या किया एक line पर सिर्फ सीधी-सीधी line खिछते गए पहला वाला pattern बनाते हैं उसमें shading थोड़ी सी कम होती है क्योंकि हम हर एक line separately draw करते हैं यहाँ पर कैसे हम continuously draw कर रहे है इसमें shading का थोड़ा सा ज्यादा असर होता है पहले में एक single line मारते हो तो थोड़ी shading कम दिखते हैं और इसमें जब shading करते हो तो जादा दिखते हैं अभी next में निकाल रही हूं यहाँ पर मैं थोड़ी सी shading का जो यहाँ थोड़ा थिक ले रहे हूं एकदम बतला shading ने करी हूं यह भी एक pattern है यह भी यूज होता है Arabian में हिंदे में या फिर कोई भी different shape में यूज हो सकता है लेकिन यह भी बहुत खुपशुरत दिखता है इस shading में हमको सिर्फ थोड़ी थिक lines के shading बनानी है अभी next में बना रहे हूं यह जो है dotted shading यह किस में यूज होती है यह जब हम नुम की beard विगरा बनाते है या फिर कोई flower का center बनाते है तो उसमें यह वाली shading यूज होती है ठीक है अभी और रेक शेडिंग है उसमें मैं ऐसे circle circle चोटे-चोटे circle circle बना रही हूं देख रहे हो हाथ कैसे गुम रहा है मेरा circle में गुम रहा है बहुत ज़्यादा महिंदे प्रेस करोगे तो बहुत डार्क हो जाएगा तो shading में देखेंगे यह फोर और फाइव में क्या डिफरेंस है एक में लाइन लाइन है सिंगल और एक में continuous line है ठीक है यहां पर थिक लाइन से यहां पर डॉट्स बनाए है और इधर circle circle में shading बनाई है ड्रेस में हमको पूरा ड्रेस फिल करना होता है shading से तो वहां पर हम यह वाली शेडिंग यूज कर सकते हैं अभी यह वाली जो मैं बना रही हूं 7 वाली यह क्या है समझ में आगे है जो हम हमस बनाते हैं न वहीं हमस बनाने है एक की उपर एक लेकिन एकदम light बनाने है एक ohi shampoo वहीं बनाने में तो क्योंगिया यूज होगा जैडिंग जो हुँआ ड्रेस भागरे में वेकिरा यूज होगा वह वाला शेडिंग अभी मैं आपको पूरे शेडिंग सेदा एक देदी हुआ हं अबको हर Elsेडिंग का comment बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करने हैं different different shapes बनाईए उसमें हर एक शेडिंग के प्रैक्टिस करिया अभी ये सबसे पहला जिसमें हमने light lines बनाए थे उसके बाद हमने continuous lines बनाए रहे इस तरीके से शेडिंग देखते हैं इसमें हमने ठिक लाइन वाली जो रीडिंग है वो बनाई चाँ है देख सकते हो आ इस सेडिंग की अबकर देखा देती हो इसमें कैसे यूज होता है इस तरीके से देखिए हो गए उसकी बेर्ड इस तरीके से आप गुरूम की दाड़ी बना सकते हैं और फ्लावर में भी यह डॉट्स वाली शेडिंग आप यूज़ कर सकते हैं हो गया अभी next next में एक सर्कल में आपको एक शेडिंग ड्रॉब करके दिखा दी हूं यह वाली जिसमें हमने हाथ को सर्कल सर्कल में घुमाया था हम्स नहीं है यह सर्कल में हाथ घुमा रही हूं मैं इस तरीके से पूरा सर्कल एकदम लाइट शेड में फील हो गया और लास् महम वह हम्स वाली में शेडिनः यहां बना रहे हैं है यहां पे एक और एक यूपर एक लाइट हुमस बना रहे हूं कि इस तरीके से चे कैंब ही यहां पे बॉर्डर हो गया इस तरीके से यह से ये शेडिंग आपको एक शेडिंग का पैटन बताया था इस तरह की का रेगुलर जो कि हम कोई भी बड़े शेप में या फिर ड्रेस में ड्रॉ कर सकते हैं उसको खुला छोड़ने के बजाए आप उसको शेडिंग करके फील कर गेजे ताकि उसको एक अच्छा लुक आएगा ठीक है यह सारे पैटन आपको अलग-अलग शेप में प्रैक्टिस करने हैं और यह ध्यान में रखो कि मैं एक ही बार एक ही शेप में प्रैक्टिस दिखा रही हूं इसका मतलब यह नहीं है कि आपको भी एक ही बार प्रैक्टिस करनी है तो हर एक बॉक्स हर एक बेल्ट फ्ला अरे कि मेरी finishing नहीं बढ़ रही तो finishing तब ही बढ़ेगे ना कि आप बहुत जादा जब practice करोगे हर एक build की हर एक box की 3-4 बार practice करें आपको difference अपने आप दिखेगा तो आज की ये class आपको कैसी लगी मुझे प्लीज कमेंड करके बताएए जिनकों भी महिंदी सिखनी है प्लीज उनके साथ ये classes share कीजिए और वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो लाइक करिए अगर आप चानल पे नहीं तो चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं next video में next class के साथ तब तक के लिए take care बाई